हेलो दोस्तों कैसे अब आज इस वीडियों आपको बाताने लिए पिक्सल रॉम के फुल फीचर्स के बारे में जो रॉम फ्लैश की है मोटो जीफाई इस फोल में तो बीना कुछ दे रहे कि ये वीडियो में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम बात करती है रॉम के एंडूरी वर्जन के बार में तो इस रॉम को जो यह वह ओरी घे जैसे कि आप देख पारे हो ORIO का सिंबोल उसके बाद अगर हम बात करते हैं इस ROM की कस्टमाइजेशन की इस ROM में आपको काफे सारे कस्टमाइजेशन देखने को मेलेंगे जैसे कि C.I. Android ROM है रिया रिजरेक्शन रिमिक्स रोम है उसके अंदर आपको काफे सारे कस्टमाइज नहीं कर सकते हो उस ROM में बैटरी को जो चाहिए वो मन चाहिए वो कलर दे सकते थे या उसका स्टाइल चेंज कर सकते थे लेकिन इस ROM में आपको कोई भी कस्टमाइजेशन देखने को नहीं मेलेगे क्योंकि यह पूरी की पूरी स्टॉक अंदर अगर आप गूगल पिक्सल इस ROM के अंदर भी मिलेगे आपको यह पिक्सल डिवाइस उसी की रोम है बट लेकिन जो मोडिफाय करके इस G5 Plus के लिए अपटेबल किये और इसके अंदर उसको फ्लैश किया इस Moto G5 Plus इस फोन में उसके बाद करते है फीचर्स की तो इस ROM में आपको नॉर्मल फीचर्स तो म जैसे की आप देख पारेऊ पूरा पूरा जयो भाइट हो जुगा है उसके बाद अगर मद करते हैं सबसे पहले इसको चेंज करते हैं उसके बाद में आपको नेक्स फीचर बताता हो अगर अपम है अईसे है रख दूँगा तो आपको फीचर्स को भी समझ में आए इसको कर देते हैं, उसके बाद अगर हम बात करते हैं, और एक interesting features के बारे, notification का, जैसे कि अभी आप याप मुझे काफी सारे notification आ चुके है, अगर मुझे without कोई application के अंदर जाते से हमें, या कौन सा notification आया है, अगर मुझे वो देखना है, वो भी new notification है, इसी में इसके उपर प्रेस करके रखता हूँ, तो या पर मुझे दिखा देगा, क्योंकि मुझे एक message आया है, यानि कि mail आया है, यहासे में उसके swipe up करके, read भी कर सकता हूँ, या remove भी कर सकता हूँ, यह हो गए इसका, और यहासे open यह काफी मशूर है, camera के लेकर, उनके camera को लेकर, तो इसमें भी camera दिया है उन्होंने, लेकिन pixel device कीता है यह work नहीं करता है, लेकिन हाँ, थोड़ा सा तो अच्छा सा work करता है, फ्लेश हॉप कर दिता हूँ, यह रहा sample, उसके बाद अगर हम बात करते हैं, और एक interesting features को लेकर, जो की UI को लेकर, अगर आप lock screen, जो power round का जो button प्रेस करके रखते हूँ, तो आपको एक interesting menu दिखीगा, जैसे की reboot या power, for example, reboot के ओपर क्लिक करता हूँ, restarting, interesting feature, और यह जो एक Google का logo है, जैसे अगर आप, यानि की pixel ROM अगर इसके अंदर flash करते हूँ, बाइट डिफॉल्ट Google का logo आ जाता है, और यह ROM भी उसके तरफ वर करने लगती है, उसके बाद अगर हम बात करते है, यह ROM जो कितने में मेरे result करता है, for example, developer, running services, तो यह जो ROM है, वह मेरे रिजर्व करता है, 0.99 GB RAM, यानि की 1 GB RAM जो रिजर्व करती है, यह ROM और free RAM जो देती है, आपको 2.4 GB, मेरा जो फोन है, वह 4 GB वेरेंट है, इसके वज़े से मैं आपको यह दिखा रहा हूँ, यानि की 2.4 GB मुझे जो free RAM मिली है, अगर आप 3 GB का अगर आप डिवाइस देखते इस ROM में अगर आप चार्ज करते हो, तो इसमें आपको 1 hour and 30 minutes में यह जो ROM हो, फुल चार्ज करते हो, 0 to 100% और इसका जो screen on time is ROM का, यहाँ पर देख पार हूँ आप, 5 hours and 2 minutes, तब भी battery जो remaining थी मेरी तब, 10% मेरी battery remaining थी, दिन्बर Wi-Fi पे connected था है, हैंसेट, और 4G भी उसकर रहा आपको 10% का, और इतने सारे ज्यादा तो YouTube यूज़ किया हूँ, Chrome, Instagram, इसर, उसके बाद अगर हम बात करते हैं, तो नेक्स फीचर के बारे में, तो नेक्स फीचर यह इसका अगर आप जेशर में जाते हो, तो यह ऐसे जो आप अपके फोन के जेशर, या एम्बेन डिस्पल का अपको स issk minder support मिलता है, जयसे की मोटर लगा थो by default होता है, जएसकी, chop sensor, camera ओन होता है, लाद fight जएससे, जैसे की टॉर्च जैसकी यह न मार्मल फीचर से, उसके बाद एगर हम बात करते हैं, screen of gesture, screen of gesture है होते है, आपको अपका phone जो, अगर आप lock करते हो, तो लॉक करतने के आपको कुछ भी अगर swipe left, swipe right वहां से आप दूसरे फीचर से आड़ कर से जैसे कि आप रहे हुने ने swipe अगर आप लेफ करते तो आपको कौन सा जेसर रोर करना चाहिए यापन डाइलर होना चाहिए या या ओपन जीमेल या ओपन मैसेज आप वेक अप प्ले पॉज प्रीडियस ट्रैक इतने सारे फीचर आप आप पर आपको कर सकते हो swipe left, swipe right, swipe up, swipe down यह काफी सारे फीचर से इसके अंदर fingerprint gesture, हाँ इस रो में fingerprint का तो support मिलेगा है और fingerprint sensor जो यह काफी अच्छी तरह से वर करता है जैसे कि stock ROM इसके अंदर वर करती थी जो company से आती है उसी तरह वर करता है response भी काफी अच्छा है और जो ए और एक फीचर जैने कि pick up sensor भी उसका example मुझे फून जो कि motor display लेकिन इसके अंदर ambient display दिया उसके रिपले ने ने चेंज करया उनली बाकी कुछ भी नहीं जैसे कि मैंने पिछले ROM के इसमें मने रिव्यू किया था कि market oxygen emails फे मात-वन में पौन क्या इसमें पूंद नहीं कि अदर मेरे म्नट नहीं चल ता था एक भी उसका भी और एक चांहब कर लेकिन इस राम के ऐंदर सार्य ही सया जैसे अनरे य सूजरी निकितना था था प्र।ो तो या ऑदि प्रून बरूम स्क्राइब प्रनी की अंदर अगर आप data यूज़ करते हो वह भी 4G यूज़ तो आपका फोन जो हीट होगा इतना भी हीट नहीं लेकिन नॉर्मल हीट होगा और ज्यादा देर अगर आप यूज़ करते हो 4G तो अबिसली और भी ज्यादा हीट होने लगेगा जितने ज्यादा देर आप internet यूज़ करोगी जितना ज्यादा duration होगा आपका data use करने का उतना phone जो आपका hit होते जाएगा लेकिन आप motor लगए अगर stock android अगर आप ROM रखते हो तो इसके अनर आपको hitting issue आपको face नहीं करने को देखते है लेकिन pixel ROM अगर आप flash करते हो इसमें आपको hitting problem देखने को जरूर मिलेगा और एक बग प्रोब्लम के बारे में बता जाते हो अगर आप इस ROM के अंदर अगर आप लेटेस बिल्ड अगर आप फ्लैश करते है आपके phone के अंदर तो आपका data जो यूज नहीं होगा क्लेर कीजिए उसके राद में आपको कोई bug find out ने होगा बट लेकिन लेकिन लेटेस बिल्ड अगर आप फ्लैश करते है इस ROM का यानि कि जो फेबरुरारी पैच का उसके अंदर आपको जो बग find out होगा data on off का problem आपको देखने को मिलेगा उस लेटेस बिल्ड के अंदर तो म आप एक photo square है कि अगर आफ फोटो स्फेयर के उपर जाते हो कोई भी photo आप क्लिक कर दू जैसे ही तो यहाँ पर जैसे है अपर देख पा रही हो तो हम्ला चा का मेरा गूरा अपर प्रयोरी कि और किस के अंदर इश्यू है जैसे कि सेम फोटो फेर जैस यह इसके अंदर इश्यू है देखने को मिलेगा आपको ओके तो मेरा रिकोमेंडेशन रहेगा कि आप लेटेस बिल्ट फ्लैश मत कीजिए एल्डर वर्जन इसका फ्लैश कीजिए बेटर पर्फोर्मेंस के लिए उसके बाद अगरम बात करते हैं इस रॉम के गेमिंग पर्फोर्मेंस के बर में इस रॉम के अंदर में में मॉटल कॉम्बैक फई गेम प्ले किया है असपर्टेट गेम प्ले किया है आपी अच्छा तरके से गेमुए काफी प्ले हो जो कहीते हैं, लेकिन जब मैं एवी गेम्स के यानिख हाई ग्राफिक्स के लिसा माँ प्ले कर रहा था तब परफ़ॉमस तो अच्छा मिल रहा था लेकिन शाही में हीटिंग इसु फेस कर रहा था तो गेम खिलते से मैं इस रॉम में आपको हीटिंग इशु फेस करना पड़ेगा, obviously जितना हायर गेम आप यूज करें अपको हीटिंग इशु फेस करने को देखने को मिलेगा और एक मैं इस पर आपको बग बता थे तो इस रॉम का मैं यह जो रॉम फलैस करने के बाद मैं यह उसक है एक सांटंंंक हेड़फों लगा के देखा तो तो सांटंंगे हेडफोंढ़ घूड़फों डेक्त हो रहता लेकिन इसके अंदर और भी मुझे लगा स्कट करने का प्रप्रम होगा, तो दूसरे भी एड़फोन का इश्यू पेज कर रहा था इस पिक्सल रॉम के अंदर और इस ROM के अंदर जो जो GF Flash की है, यानि कि इस ROM के अंदर मैंने कोई GF Flash नहीं किये, इस ROM के जो ROM है, इसके अंदर ही Inbuilt GF है, तो आप सिरिफ ROM Flash कीजिए, GF Flash करने की कोई जरुवत नहीं, इस ROM की जो Link जो डिस्क्रिप्शन में आपको दी जाएगी, और तो यह सारे फीचर्स ज्यादा दिखने को मिलेगे उस ROM के अंदर, तो आज इस वीडियो में इतना ही, और आपको यह मेरे वीडियो पसंद आता है, तो नीचे एक Like का बटन ही, उसके उपर Like कीजे, उसे के साइड में सब्सक्राइब का बटन ही उसके Subscribe कीजे, और सब्सक्राइब करने के बाद मे एक बेle ऐकन हैगा उस बेle ऐकन के उपर ज़ए किजिए जब भी में वीडीयो अपड्लीयो करो तो उसके लेटेश객 अपडेट्स आाने के लिए आप बेle अपन के उपर ज़ए किजिए और चैनल को सब्सक्रेब किजिए और क्या रहा हूं शेरिंग पूल ही गया शेयर करना सबसे ज्यादा शेयर किजिए जहां मर्ची चाहिए वापर आप इस वीडियो को शेयर किर दीजिए अगर आपको फोन के ट्रिक्स अच्छे लगते तो आपके फ्रेंड्स को फोन के ट्रिक्स अच्छे लगते होंगे तो उन्हें आप ये वीडियो शेयर किजिए अगर आपक झाल झाल